spectroscopy इंपॉर्टेंट है, सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम उसको कवर कर लेते हैं। इसमें सबसे पहले जो टॉपिक स्टार्ट होता है वो 2D NMR spectroscopy start होता है। इसमें फर्दर पार्ट्स आ जाते हैं जैसे कि NOESY, NOESY and COSY, HETCOR and further और भी हैं, बट आपको पहले बेसिक पता होना चाहिए। जैसे 2D NMR spectroscopy, तो इसमें फर्स्ट जो आई थी वो थी वन डायमेंशन NMR spectrum. वो मैक्रोमोलिक्यूल के लिए जब यूज़ किया गया तो वो कॉम्प्लेक्स था यूज़ करना, उसमें स्पेक्ट्रम जो है वो ईजी नहीं निकल पाते थे, तो उसकी जगह पर 2D NMR spectroscopy को बनाया गया है। ऑल 2D experiment जो भी हैं टू डायमेंशनल से रिलेटेड हैं वो बहुत सिंपल होते हैं as compare to the one dimensional, so that's why 2D NMR spectroscopy को बनाया गया है। वन डायमेंशनल में, वन डायमेंशनल NMR में वन टाइम वेरिएबल और फ्रिक्वेंसी होती है एंड टू डायमेंशनल NMR में टू टाइम वेरिएबल और फ्रिक्वेंसी होती है। अब इसका फर्दर पार्ट्स होते हैं कोरिलेटेड 2D NMR, जो बहुत कॉमनली यूज़ किए जाते हैं, जिसके फर्दर पार्ट होते हैं होमोन्यूक्लियर एंड हेट्रोन्यूक्लियर क्लासीफाई किए जाते हैं। ठीक है, तो जब न्यूक्लियस एक दूसरे के साथ कपल करता है, जैसे एक न्यूक्लियस दूसरे न्यूक्लियस के साथ कपल कर जाए एंड हमें कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है, उसको बोलते हैं हम 2D correlation spectroscopy. अब इसमें होमो जो है वो हमसे नहीं पूछा गया है, हेट्रो पूछा गया है, जिसको हम फर्दर स्टडी करेंगे। उससे पहले आपने Cosy जो COSY वाला spectroscopy है उसको पढ़ लेना है। इसमें कोई डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हो।